Hello and welcome everyone, मैं धीरज यादव आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर। तो जैसा कि आप लोग अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं कि आज हम लोग यहां पर डिस्कस करने वाले हैं इनकरेक्ट क्लॉक यानी कि गलत घड़ी। क्लॉक की अगर हम बात करें तो क्लॉक के चैप्टर का आज ये आपका तीसरा सेशन होने वाला है, यानी कि इससे पहले हम लोगों ने क्लॉक के दो सेशंस ऑलरेडी डिस्कस किए हुए हैं। उन अगर हम दो सेशंस की बात करें तो वहाँ पे जो भी हम लोगों ने कॉन्सेप्ट्स पढ़े उनमें से केवल और केवल एक कॉन्सेप्ट का हम लोग यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं, जो कि आपका था टाइम इंटरवल। यानी कि हमने जब सेशन 1 की बात करी थी तो सेशन 1 में सबसे पहले हम लोगों ने टाइम इंटरवल निकालना सीखा था और उसका हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे। अगर हम बात करें बेसिकली इनकरेक्ट क्लॉक या फिर गलत घड़ी की, तो यहाँ पे बेसिकली हम टाइम, स्पीड एंड डिस्टेंस का कॉन्सेप्ट यूज़ करने वाले हैं और उन्हीं कॉन्सेप्ट्स की हेल्प से हम यहाँ पे क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम जान लेते हैं कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स जो कि आपके यूज होने वाले हैं। इसको हम टाइम, स्पीड एंड डिस्टेंस के टर्मिनोलॉजी में समझने का प्रयास करेंगे और उसके बाद हम लोग इसको क्लॉक पे इम्प्लीमेंट करके देखेंगे। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पे आपको टाइप 1, टाइप 2, टाइप 3 और टाइप 4 करके कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है। तो जिन भी बच्चों को इंग्लिश में इन्फॉर्मेशन को नोट डाउन करना है वो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अगर मैं बात करूं इस पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन की तो आपको क्लॉक के क्लास के बाद, यानी कि जब हम बात करेंगे पार्ट 3 की, तो आपके क्लास जैसे ही आपको प्रोवाइड कराया जाएगा यूट्यूब पर, उसके साथ ही साथ आपको शॉर्ट नोट्स भी प्रोवाइड कराया जाएगा, जहां पे मैं ये इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी एड ऑन आपको शॉर्ट नोट्स में करा करके दूंगा। तो आपको कुछ भी लिखने की यहाँ पे आवश्यकता नहीं है, आप इसका केवल स्क्रीनशॉट ले लीजिए अभी फिलहाल के लिए। चलिए आगे की अगर मैं बात करूँ तो इसको हम लोग डिस्कस करेंगे हिंदी में, ठीक है। तो अगर मैं बात करूँ यहाँ पे कार ए की, अगर हम यहाँ पे कार ए की बात करें तो कार ए को हम लोग यहाँ पे सही घड़ी से क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे, यानी कि कार ए की तुलना हम लोग यहाँ पे सही घड़ी से करेंगे। कार ए की अगर हम बात करें तो कार ए की स्पीड कितनी, 60 kilometre per hour. In the same way हम जब बात करते हैं कार बी की, तो कार बी की तुलना हम करेंगे किससे, तेज घड़ी से, जो कि क्या है, सामान्य घड़ी की अपेक्षा अधिक समय दिखाती है या दर्शाती है। और जब हम बात करेंगे कार सी की, तो कार सी की हम तुलना करेंगे मंद घड़ी या धीमी घड़ी से, जो कि क्या करती है, एक सामान्य घड़ी की अपेक्षा या एक सही घड़ी की अपेक्षा कम समय दिखाती है, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस की। तो अगर हम बात करें टाइप 1 की, तो यहाँ पे दिया गया है एक घंटे में सभी कारों क्रमशः ए, बी और सी द्वारा तय की गई दूरी। यानी कि इस प्रकार के जब हम प्रश्न की बात करते हैं तो एक निश्चित समय अंतराल में, जैसे अगर हम कार की बात करें, एक निश्चित समय अंतराल में अलग अलग स्पीड से सभी कारों के द्वारा तय की गई दूरी की अगर हम बात करेंगे तो ये पहले प्रकार का प्रश्न आपको जो बेसिकली देखने को मिलता है। तो यानी कि यहाँ पे हम बात करेंगे एक निश्चित समय अंतराल में अलग अलग घड़ियों द्वारा तय किया गया समय, यानी कि हम बात करेंगे यहाँ पे तेज घड़ी और धीमी घड़ी की। क्लियर? तो समय अंतराल यहाँ पे आपका जरूरी नहीं कि एक ही घंटे हो, ये 2 घंटे भी हो सकता है, 3 घंटे भी हो सकता है, 4 घंटे भी हो सकता है, कुछ भी आपका समय अंतराल दिया हुआ हो सकता है। इसके बाद जब हम बात करेंगे अगले टाइप की, यानी कि टाइप 2 की जब हम बात करेंगे तो बोला गया है तीनों कारों द्वारा 60 किलोमीटर की दूरी तय करने में लगा समय, यानी कि अलग अलग स्पीड से हमें क्या होगा, एक निश्चित दूरी तय करने में कितना समय लगेगा, इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। और जब हम बात करेंगे टाइप 3 की, जब धीमी कार 60 किलोमीटर प्रति घंटे की गति वाली कार से आगे या तेज कार उसी कार के पीछे है, तो पता लगाएं कि ये दोनों कारें कब मिलती हैं। इसको समझने के लिए हम लोग यहाँ पे देखते हैं, जैसे दो कारें हैं, एक कार आगे है और एक कार पीछे है। मान लेते हैं ये हो गई कार सी और ये हो गई कार ए। कार ए की स्पीड है 60 किलोमीटर पर आवर और कार सी की स्पीड है 30 किलोमीटर पर आवर। और दोनों को जब हम क्या करेंगे, स्टार्ट करेंगे, तो एक टाइम ऐसा आएगा जब आपका कार सी और कार ए दोनों क्या होंगे, एक ही पर्टिकुलर पॉइंट पे होंगे। कब? जब आपका कार ए क्या कर रही होगी, कार सी को ओवरटेक कर रही होगी। या इसी को हम इस प्रकार से भी कह सकते हैं कि ये हो गया आपका कार ए और ये हो गया आपका कार बी। यहाँ पे भी हम कर लेते हैं इसको कार ए और ये हो गई आपकी कार बी। कार बी की स्पीड कितनी है, 90 किलोमीटर पर आवर, और कार ए की स्पीड कितनी है, 60 किलोमीटर पर आवर। तो एक मोमेंट ऐसा आएगा जब कार ए और कार बी आपको एक ही पॉइंट पे दिखाई देंगे, तो हमें वह समय ज्ञात करना है कि कब दोनों कारें आपकी एक ही स्थिति में थी। इसी प्रकार जब हम घड़ी की बात करते हैं तो घड़ी में जो आपका धीमी चलने वाली घड़ी होती है, सामान्य घड़ी की अपेक्षा क्या होता है, उसमें समय आगे रखा जाता है और धीरे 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 करते करते वह सामान्य घड़ी से क्या हो जाता है, समय उसमें पीछे हो जाता है। तो हमें वह टाइम बताना होता है जब दोनों घड़ियों ने क्या दिखाया होगा, एक ही समय दिखाया होगा, यानी कि सही समय दिखाया होगा। ठीक है। इसी प्रकार जो तेज घड़ी होती है वह सामान्य घड़ी की अपेक्षा कुछ पीछे होती है और एक मोमेंट ऐसा आता है जब वो सामान्य घड़ी से आगे का समय दिखाती है, तो हमें यह बताना होता है कि दोनों घड़ियों ने कब एक ही समय दिखाया या फिर दोनों घड़ियों ने कब सही समय दिखाया। ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं टाइप 4 की। जब एक निश्चित समय में तेज या धीमी कार द्वारा एक निश्चित दूरी तय की जाती है तो समान समय अवधि में 60 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से कार द्वारा तय की गई दूरी ज्ञात कीजिए। यानी कि अगर इसको हम क्लॉक के टर्म्स में बात करें तो एक सामान्य घड़ी की अपेक्षा, जैसे मैंने कहा कि मान लीजिए कोई घड़ी क्या है, एक घंटे में 10 मिनट तेज हो जाती है, तो अगर उस घड़ी ने 2 घंटे का क्या किया, टाइम इंटरवल कवर किया, तो जो एक्चुअल क्लॉक है ऑब्वियस सी बात उसमें 2 घंटे की अपेक्षा कम समय दिखाई देगा। तो आपको एक्चुअल क्लॉक को बताना होगा कि इसमें कितना समय हुआ है, ठीक है। तो इस पर बेस्ड भी आपको क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। तो ये हो गए कुछ प्रश्नों की बात। अब हम लोग आ जाते हैं, चलिए टाइप 3 वाले कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा एनिमेशन से हम लोग यहाँ पे समझ लेते हैं <clears throat> और इसको क्वेश्चन के साथ भी लगा के हम लोग देखेंगे। तो अगर इसको हम लोगों ने कहा कार सी जिसकी स्पीड थी 30 किलोमीटर पर आवर, और इसको हम लोगों ने कहा कार ए जिसकी स्पीड थी 60 किलोमीटर पर आवर। जब हम दोनों कारों को क्या करेंगे, एक पर्टिकुलर टाइम पे स्टार्ट करेंगे, तो एक मोमेंट ऐसा आएगा जब दोनों कारें आपको एक समान स्थिति में दिखाई देंगी, यानी कि सेम पॉइंट पे आपको दिखाई देंगी। तो इस प्रकार आपको क्लॉक में भी क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, तो वहाँ पे क्वेश्चन के साथ हम इसको कंपेयर करके देखेंगे, ठीक है। या इसी को हम ऐसे बोल सकते थे कि ये हो गई आपकी कार बी और इसकी स्पीड कितनी है, सॉरी ये हो गई आपकी कार ए और इसकी स्पीड है 60 किलोमीटर पर आवर, और इसको हम मान लेते हैं कार बी जिसकी स्पीड कितनी है 90 किलोमीटर पर आवर। इस बार जब हम इसको स्टार्ट करेंगे तो जो आपका तेज वाली घड़ी है वो क्या करेगी, एक मोमेंट ऐसा आएगा जब सामान्य घड़ी के बराबर का समय दिखाएगी, यानी कि दोनों घड़ियां एक ही टाइम दिखाएंगी और वो टाइम क्या होगा, आपका करेक्ट टाइम होगा। तो इस पर बेस्ड हम क्वेश्चंस की भी बात करेंगे। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे और यहाँ पे शुरू करते हैं क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। पहले अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो यानी कि आपका टाइप 1 का क्वेश्चन है और यहाँ पे बोला जा रहा है Ramesh sets his grandfather's clock to the right time at 2 AM on Thursday, यानी कि हम बात करेंगे यहाँ पे 2 AM Thursday की। 2 AM और दिन कौन सा है, तो दिन है आपका थर्सडे यानी कि गुरुवार। चलिए, और अगर हम बात करें but he did not know that the clock gains 20 second for every 3 hours, यानी कि घड़ी क्या करती है, हर 3 घंटे में 20 सेकंड आगे हो जाती है। What will the clock indicate on Friday night 6:30 PM, यानी कि यहाँ पे हम बात करें फ्राइडे 6:30 PM और हर अगर हम बात करें यहाँ पे 3 घंटे में, यानी कि 3 घंटे की अगर हम बात करें तो क्लॉक क्या करती है, 20 सेकंड आगे हो जाती है।
<clears throat> क्लियर। क्लॉक हर 3 घंटे में 20 सेकंड आगे हो जाती है और आपको बताना है कि जब फ्राइडे 6:30 बजा तो इस क्लॉक ने यानी कि जो गलत घड़ी है इसने कितना समय दिखाया होगा या कितना अधिक समय इसमें हुआ होगा, ये आपको बताना है। तो इसके मल्टीपल तरीके हैं, कुछ बेसिक तरीके की बात कर लेते हैं, फिर आपको कुछ फॉर्मूले के साथ भी तरीके यहाँ पे बता देते हैं। तो बेसिक तरीका ये है कि सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, टाइम इंटरवल निकाल लेंगे। थर्सडे 2 AM से जब हम फ्राइडे 2 AM तक आएंगे तो टाइम कितना हो जाएगा, 24 आवर्स। फ्राइडे 2 AM से फ्राइडे 2 PM तक जाएंगे तो कितना हो जाएगा, 12 आवर्स। और यहाँ पे हम 2 PM से 6:30 PM तक की बात करें तो कितना हो जाएगा, 4.5 आवर्स। यानी कि अगर हम यहाँ पे टोटल टाइम की बात करें तो टोटल टाइम आपका निकल के आ रहा है 40.5 आवर्स। और हर 3 घंटे में आपका जो घड़ी है वो कितना गेन करती है, 20 सेकंड गेन करती है। तो ऐसा कितनी बार होगा, तो यानी कि अगर इसको हम 3 से क्या कर दें, डिवाइड कर दें, तो वैल्यू अपने को मिल जाएगी 13.5। यानी कि 13.5 टाइम्स ऐसा मूवमेंट आएगा जब घड़ी क्या करेगी, 20-20 सेकंड गेन करेगी। यानी कि यहाँ पे अगर हम बात करें टोटल टाइम की, जो घड़ी क्या करेगी, गेन करेगी, या जो घड़ी तेज हो जाएगी तो वो हो जाएगी आपका 270 सेकंड। 270 अगर हम सेकंड की बात करें, इसको हम मिनट में कन्वर्ट करें तो 240 सेकंड बराबर 4 मिनट। 240 सेकंड बराबर क्या हो जाएगा, 4 मिनट हो जाएगा। और बच जाएंगे आपके कितने, 30 सेकंड। बच जाएंगे आपके कितने, 30 सेकंड। यानी कि जो एक्चुअल टाइम हुआ है उससे क्या करेगी घड़ी, 4 मिनट और 30 सेकंड का अधिक समय दिखाएगी। ठीक है, ये हो गया एक तरीका। अब हम बात कर लेते हैं इसके दूसरे तरीके की। तो दूसरा तरीका ये था कि हम बात करेंगे सबसे पहले टाइम इंटरवल की। तो टाइम इंटरवल की अगर हम बात करें तो थर्सडे 2 AM से Friday 6:30 PM total time interval निकल करके आया कितना, 40.5 आवर्स। ठीक है, टोटल टाइम इंटरवल निकल करके आया 40.5 आवर्स। अब अगर हम यहाँ पे बात करें, देखिए 3 घंटे में यदि घड़ी क्या कर रही है, 20 सेकंड गेन कर रही, तो 9 घंटे में घड़ी क्या करेगी, 1 मिनट गेन करेगी। 9 घंटे में घड़ी क्या करेगी, 1 मिनट गेन करेगी। ठीक है, तो इसकी अगर हम बात करें तो सबसे पहले हम लोग लिखते हैं यहाँ पे मिनट, जितना घड़ी क्या कर रही है, गेन कर रही है, अपॉन our यानी कि जितने घंटे में गेन कर रही है, मल्टीप्लाइड बाय टाइम इंटरवल या total time, multiplied by time interval या फिर टोटल टाइम। क्लियर। तो यहाँ पे आपको वैल्यू मिल जाएगी कितना, 1/9 मल्टीप्लाइड बाई 40.5। पॉइंट हटाओगे तो यहाँ पे हो जाएगा 90, पॉइंट आपका हो जाएगा कैंसिल। और अगर 405 को आप 90 से काटोगे, 405 को आप 90 से काटोगे तो ये जाएगा 18 टाइम्स में और ये जाएगा आपका 81 टाइम्स में। फिर 9 से काटोगे तो ये जाएगा 2 टाइम्स में और ये जाएगा आपका 9 टाइम्स में, यानी कि 9/2 मिनट, 9/2 मिनट। यहाँ पे था आपका मिनट, यहाँ पे था आपका 9 आवर, यानी कि मिनट अपॉन our था, ये आवर था तो आवर से आवर हो गया कैंसिल, यानी कि वैल्यू आपकी आएगी किसमें, मिनट में आएगी। यहाँ पे 40.5 आवर था, यहाँ पे आपका 9 आवर था, तो आवर से आवर हो गया कैंसिल, यानी कि वैल्यू आपको मिनट में देखने को मिलेगी। मिनट कितने, 9/2, तो 9/2 का मतलब क्या हो जाएगा 4.5 मिनट्स। और 4.5 की अगर हम बात करें तो समय है 6:30 बजे, यानी कि इसमें आप 4 मिनट जोड़ेंगे तो 6:34 और 30 सेकंड का आपको समय दिखाई देगा। चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले यदि हम क्वेश्चन की बात करें तो बोला जा रहा है a watch gains 5 second in 3 minutes and was set right at 8 AM। यानी कि एक घड़ी क्या करती है, 3 मिनट में 5 सेकंड गेन करती है। तो अगर हम बात करें इसको फॉर्मूले से भी बना करके देखेंगे और इसको बेसिक अप्रोच से भी बना करके देखेंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं फॉर्मूले की कि अगर आप फॉर्मूले से बनाते हैं तो क्वेश्चन आपके लिए कई बार कॉम्प्लिकेटेड भी हो जाता है। यानी कि इसको हम मिनट में कन्वर्ट करेंगे, इसको हम आवर में कन्वर्ट करेंगे, तो जब 60 हम सेकंड्स की बात करेंगे यानी कि 12 से हमने अपने को क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। और जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे 12 से तो आ जाएगा 36 मिनट, और 36 की अगर हम बात करें तो 6/10 आवर इसको हम लिख सकते हैं। और यहाँ पे ऊपर में आ जाएगा आपका टाइम और टाइम आ जाएगा आपका 1 मिनट, और टोटल हम निकाल लेंगे टाइम इंटरवल जो कि आपको बोला जा रहा है किससे, सेट राइट एट 8 AM और यहाँ पे 10 PM की बात करी जा रही है, यानी कि 8 AM से 10 PM तक की अगर हम बात करें सेम डे, यानी कि 8 AM से 8 PM जाएंगे तो 12 घंटे और उसके बाद हम 2 और घंटे जोड़ेंगे तो हो जाएंगे कितने, 14 आवर्स। तो ये वाला 10 इसमें जाकर के मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी कि ये वैल्यू बनेगी आपकी कितनी, 140/6 मिनट्स।
और जब इसको आप काटेंगे तो ये जाएगा आपका 2 टाइम्स में कंप्लीटली, बचेगा 2, फिर जाएगा 3 टाइम्स में और यहाँ पे बचेगा आपका 1/6 जाएगा, बचेगा 2 और हो जाएगा 1/3, यानी कि 23 मिनट 1/3, यानी कि 23 होल 1/3 मिनट्स, 1/3 का मतलब क्या हो जाएगा 20 सेकेंड्स। यानी कि जो टाइम आपको दिखाई दे रहा है 10 PM का, वो यहाँ पे आपको दिखाई देगा कितना, 10:23 मिनट और 20 सेकंड। तो ये हो गया। जब आप फॉर्मूले से जाते हैं, फॉर्मूला क्या था, ऊपर में आप लिखते हैं मिनट अपॉन our और फिर यहाँ पे लिखते हैं आप टोटल टाइम इंटरवल या फिर टोटल टाइम, ठीक है। ये तो हो गई बात फॉर्मूले की। इसको बेसिक तरीके से कैसे कर सकते थे, तो देखो बेसिक तरीका सबसे पहले तो हम निकाल लेंगे टाइम इंटरवल। टाइम इंटरवल हमारा कितना आ गया, या फिर समय अंतराल की अगर हम बात करें तो समय अंतराल निकल करके आ गया हमारा कितना, 14 घंटे, यानी कि 14 आवर्स, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें तो हर 3 मिनट में 5 सेकंड गेन कर रही है, तो एक घंटे की अगर हम बात करें तो यानी कि 3 मिनट को एक घंटा बनाने के लिए हमें 20 से मल्टीप्लाई करना होगा, तो 5 सेकंड को भी हम क्या करेंगे, 20 से मल्टीप्लाई करेंगे तो वैल्यू मिल जाएगी अपने को कितना, 100 सेकंड। 100 सेकंड मिल जाएगी कितनी देर में, एक घंटे में। एक घंटे में अगर 100 सेकंड गेन करता है तो 14 घंटे में कितना गेन करेगा, 1400 सेकंड गेन करेगा। 1400 सेकंड को हम क्या करेंगे, मिनट में अगर हम कन्वर्ट करेंगे तो 600 सेकंड बराबर 10 मिनट, 1200 सेकंड बराबर 20 मिनट, बचा कितना 200 सेकंड। 200 सेकंड में 180 सेकंड बराबर कितना हो गया, 3 मिनट हो गया, और बचा कितना अपने पास 20 सेकंड। यानी कि आप सीधा सीधा देख सकते हैं 23 मिनट 20 सेकंड क्या निकल जाएगा आपका आंसर निकल करके आ जाएगा। तो आप इसको इस तरीके से भी बना सकते थे, जरूरी नहीं कि आप इस पर फॉर्मूला अप्लाई करो तो ही ये क्वेश्चन आपका सॉल्व हो, बिल्कुल बेसिक से आप बना सकते थे। क्लियर। चलिए अगले क्वेश्चन की बात अगर हम करें तो बोला जा रहा है clock gains 15 minutes in every 2 hours। तो मैंने कहा क्या करना होता है, अपने को मिनट रखना होता है, अपॉन में आवर रखना होता है और मल्टीप्लाई कर देना होता है टोटल टाइम इंटरवल से। टाइम की अगर हम बात करें तो 7:30 बजे सुबह से लेकर के 2 बजे दोपहर तक की बात करी जा रही है यहाँ पे, और दिन आपको मेंशन नहीं, it means हम किसकी बात कर रहे हैं, हम सेम डे की बात कर रहे हैं, हम उसी दिन की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे अगर हम 7:30 से 2 बजे तक की बात करें तो 7:30 से 12:30 तक हो गए 5 घंटे और बच गए आपके 1.5 घंटे, यानी कि 6.5 our, 6.5 our आपको यहाँ पे टाइम देखने को मिलेगा।
तो अगर हम बात करें यहाँ पे टोटल वैल्यू की, हम बात करें यहाँ पे टोटल कितना आपका मिनट घड़ी क्या हो जाएगी, तेज हो जाएगी। तो इसको फटाफट से हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पे वैल्यू आ जाएगी आपका कितना, 7.5, और 7.5 और 6.5 को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो वैल्यू कितना बनेगा, तो 5 5 ज़ा 25, यानी कि 5 6 5 30 और 7 5 35, 65 और 2 67, यानी कि 75, 7.75, और यहाँ पे 7 6 42 और 6 48, यानी कि 48.75 मिनट्स, 48.75 मिनट्स आपको देखने को मिलेंगे। और 75 मिनट्स की अगर हम बात करें तो इसको जब हम सेकंड्स में कन्वर्ट करेंगे, यानी कि इसको हम बोल सकते हैं क्या, 3/4 मिनट। और 3/4 मिनट की हम बात करें तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, 45 सेकंड। वैल्यू कितनी आ जाएगी, 45 सेकंड, जो कि आपको एक ही ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा आपका पूछे गए प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे थोड़ा सा कैलकुलेशन आपका बेहतर होना चाहिए इस प्रकार के क्वेश्चन को बनाने के लिए, और कहीं ना कहीं थोड़े बहुत आपके कॉन्सेप्ट भी क्लियर होने चाहिए टाइम, स्पीड और डिस्टेंस से रिलेटेड, ठीक है ना। अब हम बात कर लेते हैं अगले प्रकार के पूछे जाने वाले प्रश्न की। यदि मैं बात करूं यहाँ पे अगले क्वेश्चन की, तो बोला जा रहा है clock gains 6 minute in every hour, यानी कि कहीं ना कहीं प्रीवियस कॉन्सेप्ट का ही हम यूज कर रहे हैं, लेकिन हमें जो थोड़ा सा कॉमन सेंस यहाँ पे लगाना है उसके बारे में हम लोग यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। जैसा कि बोला जा रहा है clock gains 6 minute in every hour, ठीक है, यानी कि एक घड़ी हर घंटे में क्या करती है, 6 मिनट गेन करती है। If it was set right at 9:30 PM on Wednesday. तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं 9:30 PM की, और दिन है आपका कौन सा, बुधवार, WEDNESDAY, Wednesday. चलिए अब अगर हम बात करें, बोला जा रहा है when will it show the right time again, अब दोबारा ये घड़ी सही समय कब दर्शाएगी। तो इसको समझने के लिए सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि घड़ी दोबारा सही समय दिखाएगी, इसके लिए घड़ी को कितना फास्ट या फिर कितना स्लो होना पड़ेगा और ऐसा करने में घड़ी को कितना समय लगेगा। तो बिल्कुल बेसिक सा कॉन्सेप्ट होने वाला है। अगर हम घड़ी की बात करें, 12 है, 6 3 9 10 11 1 2 4 5 7 और 8। चलिए दो अलग अलग अगर हम घड़ी की बात करें, इसी में हम दोनों घड़ियों को अलग अलग टाइम लेते हैं। मैंने कहा एक घड़ी में समय कितना हो रहा है, मैंने कहा एक घड़ी में समय हो रहा है 1 बजे, एग्जैक्टली 1 बजा हुआ है। और दूसरी घड़ी में अगर हमने कहा, यहाँ पे अगर हम टाइम की बात करें तो हमने कहा ये हो गया आपका 1 PM यानी कि 1 PM। और दूसरा अगर हम टाइम ले, हमने कहा यही क्या है, इसी को हम मान लेते हैं एक बार क्लॉक 1 और इसी को जब हम मान लेते हैं क्लॉक 2, तो हमने कहा एक दूसरी घड़ी है, अभी फिलहाल एक ही है, एक ही में आपको दोनों कॉन्सेप्ट समझ लेना। और दूसरी घड़ी में हमने कहा टाइम क्या हो रहा है 1 AM, एक में टाइम हो रहा है 1 PM और एक में टाइम हो रहा है 1 AM, दो अलग अलग घड़ियां हैं। तो बताइए दोनों घड़ियां एक ही समय दिखा रही हैं या फिर नहीं? यानी कि आप देख पाएंगे कि दोनों घड़ियों में समय एक ही हो रहा है, जबकि यहाँ पे 12 घंटे का अंतर है। लेकिन अगर हम घड़ी की बात करें तो घड़ी में AM और PM जैसा कुछ भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो अगर हम बात करें कोई एक घड़ी, या इसको ऐसे समझिए कि अगर दो धावक हैं, हमने कहा दो क्या है, धावक यानी कि एथलीट हैं, और वो इस सर्कुलर फील्ड का क्या कर रहे हैं, चक्कर काट रहे हैं। दो एथलीट क्या कर रहे हैं, सर्कुलर फील्ड का चक्कर काट रहे हैं। एक एथलीट की स्पीड क्या है, ज़्यादा है। मान लेते हैं हमने कहा एक एथलीट की स्पीड ज़्यादा है, यानी कि ये क्या है, फास्ट है, और ये क्या है, स्लो है। और दोनों को हमने क्या किया, एक ही पॉइंट से स्टार्ट कराया, एक ही पॉइंट से हमने क्या किया, दोनों को स्टार्ट कराया। तो फास्ट वाला तो आगे निकल गया, लेकिन स्लो वाला क्या हो गया, पीछे हो गया। अब एक मोमेंट ऐसा आएगा जब ये फास्ट वाला चक्कर काटते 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 कहीं ना कहीं वापस से फिर से उसी पॉइंट पे पहुंचेगा जहां पे स्लो वाला उस मोमेंट पे दौड़ रहा होगा। ठीक है, यानी कि देखने वाले को कैसा प्रतीत होगा कि जो दोनों धावक हैं वो क्या है, एक ही बिंदु पर है या एक ही स्पीड से भाग रहे हैं। लेकिन जबकि क्या होगा, अगर हम बात करें जो तेज वाला धावक है धीरे दौड़ने वाले धावक की अपेक्षा अधिक बार क्या कर चुका होगा, इस सर्कुलर फील्ड का चक्कर काट चुका होगा। ठीक है ना। तो उसी प्रकार जब हम बात करेंगे तेज घड़ी की, तो तेज घड़ी क्या होगी, करते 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 यानी कि फास्ट होते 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 जब वो क्या करेगी, 12 घंटे का फासला तय कर लेगी। यानी कि अगर हम बात करें प्रत्येक घंटे में वह 6 मिनट का फासला क्या कर रही है, तय कर रही है ज़्यादा कंपैरिजन टू करेक्ट क्लॉक। यानी कि एक मोमेंट ऐसा आएगा जब वह 12 घंटे यानी कि 720 मिनट का क्या कर लेगी, फासला तय कर लेगी। तो वह सही घड़ी की अपेक्षा क्या करेगी, बिल्कुल एग्जैक्ट टाइम दिखाएगी, यानी कि सेम टाइम दिखाएगी, दोनों घड़ियां एक ही समय दिखाएंगी। तो बेसिकली हमें यहाँ पे ज्ञात क्या करना होता है कि जो घड़ी फास्ट या जो घड़ी स्लो है वह कितने घंटे में क्या करेगी, 720 मिनट की दूरी तय करेगी आगे की ओर, या फिर 720 मिनट पीछे हो जाएगी, यह हमें ज्ञात करना होता है। और ऐसा करने के लिए इस फास्ट या स्लो घड़ी को कितने समय या कितने घंटे की आवश्यकता होगी, यही हमें यहाँ पे निकालना होता है। तो I hope कि यहाँ पे कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया है। यानी कि यहाँ पे हमारा जो अप्रोच होगा वो क्या होगा, <clears throat> चलिए, एवरी आवर, तो यानी कि हम बात करें एरर इन our, और फिर उसके बाद अगर हम बात करें एरर इन मिनट, कितने घंटे में कितने मिनट का एरर आ रहा है, और इसको मल्टीप्लाई कर देना है किससे, 720 से। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम बात करें एरर जो आपका देखने को मिल रहा है वो कितना मिल रहा है, तो यानी कि देखो ये है वैल्यू मिनट में, ये है वैल्यू मिनट में और ये है वैल्यू our में। तो मिनट से मिनट क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, और इस बार जो आपको आंसर मिलेगा वो किसमें मिलेगा, वो आपको आवर यानी कि घंटे में आंसर देखने को मिलेगा। तो एक घंटे की अगर हम बात करें तो एक घंटे में घड़ी बताइए कितने मिनट पीछे हो जा रही, तो आगे हो जा रही है <clears throat> gains, हाँ एक घंटे में घड़ी आपका 6 मिनट आगे हो जा रही है, तो यानी कि इसको 720 मिनट आगे होने में कितना टाइम लगेगा, तो यानी कि यहाँ पे आप सीधे सीधे देख सकते हैं 12 छंग 72 और आगे 0, यानी कि 120 घंटे। और 120 अगर हम घंटे को क्या करेंगे, दिनों में कन्वर्ट करेंगे तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी 5 दिन, यानी कि 24 × 5 करोगे तो वैल्यू मिल जाएगी 120 आवर्स, या फिर 120 आवर्स को 5 से डिवाइड करोगे तो वैल्यू मिल जाएगी 5 डेज। ठीक है, अब यहाँ पे घड़ी को हमने मिलाया कब था, ठीक ठीक, तो घड़ी को हमने मिलाया था वेंसडे को 9:30 बजे रात को। ठीक है, तो अगर हम बात करें वेंसडे 9:30 PM और यहाँ से आएंगे तो वेंसडे के बाद थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, संडे और मंडे, यानी कि मंडे की अगर हम बात करें 9:30 PM को घड़ी क्या करेगी, दोबारा से सही समय दिखाएगी, यानी कि यहाँ पे आप देख सकते हैं 24 घंटे, 24 घंटे, अगेन 24 घंटे, ये भी हो जाएंगे आपके 24 आवर्स और ये भी हो जाएंगे आपके 24 आवर्स। सबको जोड़ेंगे तो वैल्यू मिल जाएगी अपने को कितना, 120 आवर्स, यानी कि आफ्टर 120 आवर्स घड़ी क्या करेगी, 720 मिनट आगे हो जाएगी, यानी कि सीधे सीधे 12 घंटे आगे हो जाएगी। और मैंने आपको कहा कि जब 12 घंटे घड़ी या तो आगे हो जाए या तो पीछे हो जाए, तो जो आपका सही घड़ी है उसकी अपेक्षा जो गलत घड़ी है वो भी क्या करेगी, सही समय दिखाएगी। ठीक है, चलिए इसी पर बेस्ड एक और क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। इस बार बोला जा रहा है कि घड़ी क्या करती है, 15 मिनट का समय आगे दिखाती है हर 2 घंटे में, यानी कि clock gains 15 minutes in every 2 hours। तो हमने क्या किया था, हमने निकाल लिया था कि एक घंटे में घड़ी कितने मिनट आगे होती है, यानी कि 2 बाई अगर हम 15 कर दें तो 1 मिनट आगे होने में घड़ी कितना समय लेती है, ऐसा हम इसको बोल सकते हैं। तो 1 मिनट आगे होने में घड़ी कितना समय लेती है और उसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे 720 मिनट आगे या पीछे होने में घड़ी कितना समय लेगी। तो यहाँ पे अगर हम वैल्यू की बात करें, 5 से इसको डिवाइड करेंगे तो 5 3 ज़ा 15, 5 1 ज़ा 5, 5 4 ज़ा 20 और 5 4 ज़ा 20, यानी कि 144 हो गया। फिर इसको अगर हम 3 से काटें तो 3 4 ज़ा 12, बचेगा 2 और 8 3 ज़ा 24। यहाँ पे अगर हम देखें तो 48 मल्टीप्लाइड बाई 2 यानी कि आफ्टर 96 आवर्स, आफ्टर 96 आवर्स की अगर हम बात करें तो क्लॉक क्या करेगी, सही समय दिखाएगी, यानी कि 720 मिनट का जो गेन है वो क्लॉक कवर करेगी कितने घंटों में, तो 96 आवर्स में क्या करेगी क्लॉक, 720 मिनट के अंतर को क्रिएट करेगी करेक्ट क्लॉक के कंपैरिजन में, और उस टाइम पे दोनों घड़ियां क्या करेंगी, एक ही समय दिखाएंगी। और अगर हम बात करें 96 आवर की, अगर हम बात करें 96 घंटों की, तो 96 घंटे बराबर होता है आपका 4 दिन, 4 डेज। अगर हम बात करें यहाँ पे दिन की, तो दिन आपको दिया गया था मंडे 7:30 AM, यानी कि मंडे में +3 कर, +4 करो या -3 कर लो, तो मंडे में +4 करोगे तो आपको दिन मिल जाएगा कौन सा, फ्राइडे, यानी कि फ्राइडे 7:30 AM को आपको घड़ी में क्या देखने को मिलेगा, सेम टाइम देखने को मिलेगा, जो कि क्या होगा, करेक्ट क्लॉक में आपको देखने को मिलेगा। इसी पर बेस्ड एक क्वेश्चन और हम लोग डिस्कस करेंगे जहां पे घड़ी क्या कर रही है, टाइम लूज कर रही है। यानी कि अगर हम घड़ी की बात करें तो हर घंटे घड़ी क्या करती है, 20 मिनट का टाइम पीछे हो जाती है, यानी कि 20 मिनट लूज कर देती है। अगर हम बात करें यहाँ पे, उल्टा कर दिए, हर घंटे घड़ी क्या करती है, 20 मिनट का समय लूज करती है, यानी कि 20 मिनट पीछे हो जाती है। तो 720 मिनट पीछे होने में इसको कितना समय लगेगा, तो वैल्यू की अगर हम बात करें तो यहाँ पे सीधे सीधे आपको मिल जाएगा कितना, 36 आवर, यानी कि 36 घंटे। 36 घंटे की अगर हम बात करें तो मतलब कि 1.5 दिन। तो 7 से 7 जाओगे तो पहुंचोगे 7 AM Friday, और 7 PM Friday को क्या हो जाएगा, थर्सडे है ना, यहाँ पे आपको फ्राइडे सैटरडे, ठीक है, 7 आपको, सॉरी यहाँ पे आपका आंसर जो आएगा ऑप्शन में आपको देखने को नहीं मिल रहा है, ये AM में वैल्यू दी है सुबह में, देखिए यहाँ पे ऑप्शन में थोड़ा सा आपको एरर देखने को मिलेगा। यहाँ पे बात की जा रही थर्सडे, 36 आवर्स आपका निकल करके आ रहा है, यानी कि हम बात कर रहे हैं किसकी, गुरुवार की, और गुरुवार से जब हम जाएंगे 24 घंटे तो हम पहुंचेंगे कहाँ, फ्राइडे पे। यहाँ पे समय था 7 AM, तो यहाँ पे भी हम पहुंचेंगे कहाँ पे, 7 AM। और हमें 12 घंटे और जाने हैं तो फ्राइडे क्या हो जाएगा, फ्राइडे हो जाएगा 7 PM, यानी कि जिसका आंसर आएगा <clears throat> इसका जो आंसर आएगा वो क्या आ जाएगा, फ्राइडे 7 PM, यानी कि यहाँ पे आपको 7 PM, ये वाला जो यहाँ पे सैटरडे लिखा है ना, ये हो जाएगा आपका फ्राइडे, ठीक है, ये हो जाएगा आपका फ्राइडे 7 PM, यानी कि 36 घंटे बाद घड़ी क्या करेगी, सही समय दिखाएगी आपका करेक्ट क्लॉक के कंपैरिजन में। यानी कि यहाँ पे घड़ी को 12 घंटे पीछे होने में जो समय लगेगा वो लगेगा आपका 36 घंटे, ठीक है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं अगले प्रकार के पूछे जाने वाले प्रश्न की, यानी कि जो हमने टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस का कॉन्सेप्ट सीखा, वहां पे जब मैंने आपको टाइप 3 के कॉन्सेप्ट के बारे में बताया तो उसी कॉन्सेप्ट का हम लोग यहाँ पे यूज करने वाले हैं। तो बोला जा रहा है clock slowly moves at 7 AM, it was set ahead by 5 minutes, यानी कि एक घड़ी क्या करती है जो कि धीमे चलती है, इसको 5 मिनट आगे करके सेट किया गया। और यदि हम बात करें यहाँ पे but at 2 PM it was left behind 9 minutes, लेकिन जब हम बात करते हैं दोपहर 2 बजे की तो ये क्या हो जाती है, 9 मिनट पीछे हो जाती है। तो सबसे पहले हम बात कर लेंगे किसकी, टाइम इंटरवल की, और इस कॉन्सेप्ट को समझने का प्रयास करेंगे। तो अगर हम टाइम इंटरवल की बात करें तो टाइम इंटरवल दिया गया है यहाँ पे 7 AM से लेकर के 2 PM तक की। तो अगर हम बात करें 7 AM से 2 PM तक तो 7, 5, 12 और 2, यानी कि 5 + 2, यानी कि यहाँ पे टाइम इंटरवल निकल करके आ रहा है आपका 7 आवर्स, ठीक है। पहले इसको बेसिक से समझ लेते हैं, फिर फॉर्मूले की भी बात करेंगे। तो अगर हम बात करेंगे यहाँ पे 7 आवर, तो 7 आवर में आप देख पा रहे हैं कि घड़ी जो कि 5 मिनट आगे थी वो अभी 9 मिनट क्या हो चुकी है, पीछे हो चुकी है। यानी कि 7 घंटे में घड़ी क्या हो जाती है, सीधे सीधे आप कह सकते हैं कि 14 मिनट पीछे हो जाती है। यानी कि अगर हम बात करेंगे 1 घंटे की तो 1 घंटे में यहाँ पे 14/7 यानी कि 2 मिनट घड़ी क्या हो जाएगी, पीछे हो जाएगी। तो जो घड़ी आपका 5 मिनट आगे थी उसे 5 मिनट पीछे होने में कितना समय लगेगा, अगर घड़ी 1 घंटे में 2 मिनट क्या हो जा रही है, पीछे हो जा रही है। तो अगर 1 घंटे में 2 मिनट पीछे हो रही है तो 2 घंटे में 4 मिनट पीछे और 2.5 घंटे में 5 मिनट पीछे हो जाएगी। यानी कि जो घड़ी 5 मिनट आगे थी वह अभी 5 मिनट पीछे हो गई, तो क्या हो जाएगा, सही घड़ी की अपेक्षा एक ही टाइम दिखाएगी गलत घड़ी और सही घड़ी। यानी कि अगर हम बात करें दोनों घड़ियों ने कब एक ही समय दिखाया होगा तो 2.5 घंटे बाद यानी कि 9:30 बजे दोनों घड़ियों ने क्या किया होगा, एक ही समय दिखाया होगा। इसको आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि जैसे हमने कहा ये क्या हो रही है, आपकी कार धीमी चल रही, इसको पहले से हमने आगे प्लेस कर दिया, और ये कार आपका सामान्य गति से चल रही तो इसको हमने इसकी अपेक्षा थोड़ा सा पीछे कर दिया। जब हम दोनों को स्टार्ट करेंगे तो एक मोमेंट ऐसा आएगा कि दोनों एक ही जगह पे आपको देखने को मिलेंगी। इसी प्रकार क्लॉक में भी आपको देखने को मिलेगा। यानी कि हम इसी अगर क्वेश्चन की बात करें तो इसके लिए फॉर्मूला क्या होता है, फास्ट प्लस स्लो, अगर यहाँ पे घड़ी पहले आगे है तो पहले हम लिखेंगे फास्ट प्लस स्लो, ठीक है, यानी कि घड़ी कितना तेज या घड़ी कितना धीमे थी। और हम डिवाइड किसको करेंगे, हम डिवाइड करेंगे किसको, टोटल टाइम को। हम डिवाइड करेंगे टोटल टाइम को या फिर टाइम इंटरवल को। टाइम इंटरवल को डिवाइड किससे करना है, फास्ट प्लस स्लो से, और फिर मल्टीप्लाई किससे कर देना है, अगर पहले फास्ट थी तो फास्ट से और अगर पहले स्लो थी तो स्लो से। तो इसको अगर यहाँ पे देखने को मिल रहा है अपने को पहले फास्ट, तो हम फास्ट से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। टाइम इंटरवल की वैल्यू निकल करके आई थी कितनी, 7 आवर्स। फास्ट प्लस स्लो कितना हुआ था तो 9 मिनट्स। और अगर हम बात करें पहले फास्ट कितना था तो यहाँ पे था आपका 5 मिनट्स। <clears throat> मिनट से मिनट कैंसिल, यहाँ पे हो गया 7 5 35, यानी कि 35/9 आवर्स, 35/9 आवर्स। अगर हम बात करें यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे 9 नहीं था इसीलिए ये गड़बड़ आ रहा है, ये 14 था, यहाँ पे 14 निकल करके आया था टोटल, फास्ट प्लस स्लो की वैल्यू निकल करके आई थी 14। तो ये हो जाएगा 7 5 35, यानी कि 35/14 आवर्स। वैल्यू आ गई आवर्स में, मिनट से मिनट हो गया कैंसिल, ठीक है। 35/14 की अगर हम बात करें तो कितने टाइम्स में जाएगा, तो 14 2 ज़ा 28 और बचा 7 यानी कि 0.5। तो 2.5 आवर में आपका घड़ी क्या करेगी, एक ही टाइम दिखाएगी। क्वेश्चन आपका सेम है तो इसको आप जैसे चाहे वैसे आप क्या कर सकते हैं, हल कर सकते हैं। जैसे अगर हम बात करें अगले क्वेश्चन की तो बोला जा रहा है clock which loses time uniformly was observed to be 5 minute fast at 8 PM। 8 PM पे अगर हम बात करें तो 5 मिनट आगे देखी गई घड़ी, और इसके बाद दिन की अगर हम बात करें तो थर्सडे, ठीक है। It was noticed 7 minute slow at 8 AM on subsequent Monday, यानी कि अगले अगर हम मंडे की बात करें तो 7 मिनट घड़ी क्या देखी गई, पीछे देखी गई। तो सबसे पहले हम बात करेंगे किसकी, टाइम इंटरवल की। थर्सडे की अगर हम बात करें तो थर्सडे को आपको टाइम दिया गया है 8 PM, और फिर मंडे की अगर हम बात करें तो 8 AM।
तो सीधे सीधे अगर हम बात करें तो थर्सडे के बाद आपको देखने को मिलेगा फ्राइडे, फिर आपको देखने को मिलेगा सैटरडे, फिर आपको मिलेगा देखने को संडे और फिर मिलेगा मंडे। अगर मंडे 8 PM तक की बात कर रहे होते तो हम बात कर रहे होते 96 आवर की, यानी कि 4 दिनों की। लेकिन यहाँ बात हो रही है 8 AM की, यानी कि उसमें से हम क्या करेंगे 12 माइनस कर देंगे, जो टाइम इंटरवल निकल करके आएगा वो कितना आ जाएगा 84, यानी कि 84 घंटे में अगर हम बात करें तो 84 घंटे में घड़ी कितना फास्ट प्लस स्लो, यानी कि 5 प्लस 7 12 मिनट क्या हो जा रही है, पीछे हो जा रही है। यानी कि इस घड़ी को 5 मिनट पीछे होने में कितना समय लगेगा, तो ये वैल्यू यहाँ से हम निकाल सकते हैं। तो 12 सते कितना हो गया 84 और 7 पचे हो गया 35, यानी कि 35 घंटे के बाद घड़ी क्या करेगी, सही घड़ी की अपेक्षा सही समय दिखाएगी, यानी कि सही घड़ी और गलत घड़ी क्या करेंगी, एक ही समय दिखाएंगी। तो अगर हम बात करें 35 घंटे की तो यहाँ से यहाँ तक आ गए तो हो गया हमारा 24 घंटे, यानी कि फ्राइडे हम 8 PM की बात करेंगे तो 24 घंटे, और अगर हम सैटरडे 8 AM तक की बात करते तो हो जाता हमारा 36 घंटे, जबकि हमें जाना है केवल और केवल 35 घंटे, तो 1 घंटा माइनस कर देंगे, यानी कि आ जाएगा कितना 7 AM Saturday, यानी कि शनिवार सुबह 7 बजे गलत घड़ी और सही घड़ी क्या करेंगी, एक ही समय को दर्शाएंगी। तरीके की बात करें तो क्या करना था आपको, total time interval divided by fast plus slow और मल्टीप्लाई कर देना था। अगर पहले घड़ी आगे थी तो फास्ट वाले से, अगर घड़ी पहले पीछे थी तो स्लो वाले से। जैसे कि स्लो वाले का भी एक क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे सॉल्व करके देख लेते हैं। A watch which gains uniformly is 2 minutes slow at noon on Monday, यानी कि अगर हम बात करें मंडे नून की, यानी कि 12 बजे की, चलिए अगर हम बात करें मंडे नून की यानी कि 12 बजे दोपहर की हम बात कर रहे हैं, तो घड़ी क्या थी आपका 2 मिनट पीछे थी, ठीक है। और अगर हम बात करें and 4 minute and 48 second fast at 2 PM on the following Monday, यानी कि एक मंडे से दूसरे मंडे हम 12 बजे तक आए तो हो गया टोटल टाइम 168 our plus 12 से 2 बजे तक 2 घंटे, तो टोटल टाइम इंटरवल कितना निकल करके आ गया 170 घंटे। और 170 घंटे की बात करें तो 2 मिनट यहाँ पीछे थी और 4 मिनट 48 सेकंड आगे हो गई, तो 4 2 कितना हो गया 6 हो गया, और 48 सेकंड को हम लिख सकते हैं कितना 4/5, तो 6 पंचे 30, 4 34 बटे 5, ये वैल्यू हो जाएगी आपका 34 बटे 5, तो इसको हम कर देंगे 34 और 5 चला जाएगा आपका ऊपर। और फिर घड़ी पहले क्या थी, पीछे थी, कितना पीछे थी, 2 मिनट पीछे थी, तो 2 को भी यहाँ लिख देंगे। तो ये हो जाएगा आपका 10 टाइम्स में, ये जाएगा आपका 2 टाइम्स में, 2 से 2 हो जाएगा कैंसिल, यानी कि 10 गुणे 5, तो 50 घंटे बाद फिर से देखो 170 घंटे निकल करके आया टोटल टाइम इंटरवल। यहाँ पे अगर हम फास्ट प्लस स्लो की बात करें तो वैल्यू मिल गई अपने को कितनी, 34/2, सॉरी 34/5। तो जब 34/5 आप अपॉन में लिखोगे तो 5 कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा। और घड़ी पहले बताओ कितनी स्लो थी, तो घड़ी पहले थी 2 मिनट स्लो, यहाँ पे आ जाएगा 5। घड़ी पहले कितनी स्लो थी, तो घड़ी पहले थी आपका 2 मिनट स्लो, तो 2 से हम क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। यानी कि जब पूरे को आप सॉल्व करोगे तो देखो 17 10 कितना हो जाएगा 170, और 17 2 कितना हो जाएगा 34, 2 से 2 हो जाएगा कैंसिल, बचा 10 इंटू 5, यानी कि 50 आवर्स के बाद अगर हम बात करें तो घड़ी ने क्या किया होगा, सही समय दिखाया होगा। तो अगर हम मंडे की बात कर रहे हैं तो मंडे से जब हम 2 दिन आगे जाएंगे, यानी कि ट्यूसडे और वेंसडे की बात करें तो वेंसडे नून अगर हम 12 बजे की बात करें तो हो गए 48 घंटे, और उसमें 2 घंटे और जोड़ देंगे, यानी कि बुधवार की अगर हम 2 बजे की बात करें तो घड़ी ने क्या किया होगा, सही समय दिखाया होगा। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं हम लोग अगले प्रकार के पूछे जाने वाले प्रश्न की। अच्छा, अभी एक क्वेश्चन क्या है, a clock is gaining time at a constant. अभी एक क्वेश्चन और है, चलो सॉल्व कर लेते हैं भाई। एक घड़ी जो क्या करती है, कांस्टेंट स्पीड से टाइम गेन करती है। If it was found 5 minutes slow at 8 AM on Sunday. ठीक है, यानी कि एक रविवार की अगर हम बात करें तो 5 मिनट क्या देखी गई, पीछे देखी गई। और समय की बात करें तो समय हो गया आपका 8 PM, sorry 8 AM Sunday morning, 8 AM Sunday morning. और फिर आपको बोला जा रहा 5 minute and 48 second fast at 8 PM on next Sunday. तो अगले संडे को आ जाते हैं 8 PM पे। तो 8 AM से अगर 8 AM तक संडे तक आते तो आवर हो जाते कितने, 168, और फिर 8 AM से 8 PM तक गए तो प्लस कितने हो गए, 12 आवर्स। टोटल आवर्स की अगर हम बात करें तो हो गए यहाँ पे 180 आवर्स, यानी कि टोटल टाइम इंटरवल कितना निकल करके आ गया, 180 आ गया। ठीक है, अब इसको हम डिवाइड करेंगे किससे, फास्ट प्लस स्लो से। यानी कि स्लो की अगर हम बात करें तो पहले 5 मिनट पीछे थी और अभी 5 मिनट 48 सेकंड आगे हो गई, तो 5 5 10 और 4/5, इसको सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा 54/5। तो 54 तो यहाँ आ जाएगा और 5 चला जाएगा आपका ऊपर। अब पहले कितना स्लो या कितना फास्ट थी, तो पहले ये आपका 5 मिनट क्या थी, स्लो थी, तो इससे आप क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये हो जाएगा 18 दहम्मा 180 और 18 तिहाई 54, यानी कि यहाँ पे आ गया 3, और ये वैल्यू ये था 10। अब इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा 25 दहम्मा 250, यानी कि 250/3 घंटे। इसको हम सॉल्व करेंगे तो वैल्यू कितनी निकल करके आ जाएगी, 8 तिरिक 24 बचेगा 1, 3 तिरिक का 9, यानी कि 83 घंटे 1/3, यानी कि 83 होल 1/3 आवर्स के बाद घड़ी क्या करेगी, करेक्ट टाइम दिखाएगी। फिर से देख लीजिए, 83 होल 1/3 आवर्स के बाद घड़ी क्या करेगी, करेक्ट टाइम दिखाएगी। सबसे पहले हम बात करेंगे टाइम इंटरवल की, तो टाइम इंटरवल निकल करके आ गया 180। टाइम इंटरवल निकल करके आ गया 180। टोटल अगर हम बात करें यहाँ पे फास्ट प्लस स्लो की, तो वैल्यू निकल करके आ गई कितनी, 54/5। 54/5 आ गई। जब इसको 54/5 से आप डिवाइड करोगे तो 54 तो यहाँ जाएगा, लेकिन 5 कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा। अब पहले घड़ी कितना फास्ट या कितना स्लो थी, तो पहले घड़ी आपका 5 मिनट क्या थी, स्लो थी, तो 5 को भी हम ले जाएंगे ऊपर। अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ आ जाएगा 18 10 180 और 18 3 54। इन सबको मल्टीप्लाई कर लेंगे तो वैल्यू बन जाएगा आपका 250/3। 250/3 को जब हम आवर्स में कन्वर्ट करेंगे डिवाइड करके, तो यहाँ पे आपका जाएगा 83 टाइम्स में कंप्लीटली और बचेगा 1/3। ठीक है, 1/3 का मतलब क्या हो गया, 20 मिनट्स। 1/3 का मतलब हो गया 20 मिनट्स, और 20 मिनट्स के साथ आपको एक ही यहाँ पे ऑप्शन दिखाई दे रहा है जिसको आप डायरेक्टली आंसर मार्क कर सकते थे। अगर संडे की बात करी जा रही है तो संडे से अगर हम यहाँ पे बात करें तीसरे दिन की, तो मंडे, ट्यूसडे और वेंसडे, यानी कि वेंसडे 8 AM की अगर हम बात करें तो यहाँ तक हो जाएगा आपका 72 घंटे। 72 के बाद अगर हम 12 घंटे और जोड़ देते हैं तो हो जाएगा आपका 84 आवर्स, और 84 आवर्स में हमें क्या कर लेना था, 40 मिनट घटा लेना था। 40 मिनट 8 बजे में से घटाओगे तो 7:20 आपको वैल्यू बनती हुई दिखाई देगी। क्लियर? चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रकार के पूछे जाने वाले प्रश्न की। अगर इस क्वेश्चन को आपने प्रीवियस दो लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आपसे ये बनने से रहा, यानी कि आपको ना तो ये क्वेश्चन समझ में आएगा ना तो इसका कॉन्सेप्ट समझ में आएगा। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको प्रीवियस दो सेशंस को देख लेना है अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो। अगर हम इस क्वेश्चन की बात करें तो सबसे पहले आपको ये जान लेना होगा कि एक जो सही घड़ी होती है वहाँ पे आपको दोनों सुइयां जो ओवरलैप करती हैं या फिर 0 डिग्री का जो कोण बनाती हैं उसमें कितना समय लगता है एक बार से दूसरी बार 0 डिग्री का कोण बनाने में। तो अगर हम बात करें, जैसे हम मान लेते हैं यहाँ पे बजा है 12, 6, 3, 9, 10, 11, 1, 2, 4, 5, 7 और 8। अभी हमने कहा बजा है 12 और दोनों सुइयों के बीच 0 डिग्री का एंगल आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन हम बात करेंगे अब कितनी देर के बाद दोबारा से ये 0 डिग्री का एंगल बनाएंगे, तो जो दोबारा ये 0 डिग्री का एंगल बनाएंगे वो बनाएंगे 65 होल 5/11 टाइम्स के बाद।
यानी कि कह सकते हो 720/11 मिनट के बाद। और इसको आप क्रॉस वेरीफाई इस तरीके से भी कर सकते हो कि मैंने आपको बताया था कि जो घड़ी की दोनों सुइयां होती हैं वह 12 घंटे में क्या करती हैं, 11 बार 0 डिग्री का एंगल बनाती हैं। यानी कि 12 घंटे में क्या करेंगी, 11 बार 0 डिग्री का एंगल बनाती हैं। यानी कि अगर आप क्या करोगे, इस वैल्यू को 11 से मल्टीप्लाई करोगे तो वैल्यू आपको कितनी मिल जाएगी, इस वैल्यू को 11 से आप मल्टीप्लाई करोगे तो वैल्यू आपको 720 मिल जाएगी। यानी कि ये क्या हो जाएगा, 11 से 11 हो जाएगा कैंसिल, और यहाँ पे जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा आपका 720/11 था, और यहाँ पे जब 11 से मल्टीप्लाई करोगे तो 11 से 11 हो जाएगा कैंसिल, यानी कि वैल्यू मिल जाएगा 720, यानी कि 12 घंटे। क्लियर। तो यहाँ पे अगर हम बात करें क्वेश्चन की, तो क्वेश्चन में एक्चुअल जो टाइम होता है ओवरलैप कराने का वो कितना होता है, वो होता है 65 होल 5/11, जबकि ये घड़ी कितना ले रही है, यानी कि 65 होल 5/11। इसके भी मल्टीपल तरीकों पे हम लोग बात करेंगे। जबकि जो गलत घड़ी है वो कितना समय ले रही है, वो केवल 64 मिनट का ही समय ले रही है। सबसे पहले तो आपको ये बताना है कि बताइए ये वाली घड़ी तेज चल रही है या धीमे चल रही है। तो आप क्लियरली देख सकते हैं कि इसकी अपेक्षा अगर ये कम समय ले रही है सामान्य दूरी को तय करने में, तो ऑब्वियस सी बात है ये समय क्या ले रही है, कम ले रही है। तो अब हम बात करें कितना कम समय ले रही है, तो ये कितना कम समय ले रही है, तो ये ले रही है 1 होल 5/11 मिनट्स का कम टाइम ले रही है। कितनी देर में ले रही है, तो 64 मिनट्स में ले रही है। और कितने दिन का हमें क्या निकालना है, टाइम निकालना है, यानी कि हमें निकालना, अच्छा 12 आवर बोला गया है, ठीक है, 12 आवर्स। तो बोला गया है कि 12 घंटे में कितना तेज और धीमी हो जाएगी, तो यहाँ पे 12 से क्या कर देना था, मल्टीप्लाई कर देना था, ठीक है। अब यहाँ पे जब आप वैल्यू को सॉल्व करोगे तो ये हो जाएगा 11 कम 11 5 16/11 डिवाइडेड बाई 64 मल्टीप्लाइड बाई 12। तो ये 16 से क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा 4 टाइम्स में, और यहाँ पे आपका आ जाएगा कितना, 4 से ये कैंसिल हो जाएगा 3 टाइम्स में, यानी कि 3/11 आवर्स। अब 3/11 आवर्स को अगर हम क्या करेंगे, मिनट में कन्वर्ट करेंगे, तो मिनट में अगर हम इसको कन्वर्ट करेंगे तो कितना आ जाएगा ये 180/11 मिनट्स। क्या हो जाएगी घड़ी, तेज हो जाएगी। 180/11 मिनट्स घड़ी क्या हो जाएगी, तेज हो जाएगी। इसको जब आप कन्वर्ट करोगे तो ये जाएगा 11 1 ज़ा 11 बचेगा आपका 7, 11 6 ज़ा 66 बचेगा आपका 4/11, यानी कि 16 मिनट या 16 सही 4/11 मिनट घड़ी क्या करेगी, आगे हो जाएगी। 16 सही 4/11 क्या हो जाएगी, आगे हो जाएगी, लूज नहीं करेगी, गेन करेगी, ठीक है, आगे हो जाएगी। घड़ी क्या हो जाएगी, 16 सही 4/11 मिनट आगे हो जाएगी। अब इसको आप फॉर्मूले से कैसे बनाओगे, तो फॉर्मूले की अगर हम बात करें तो सबसे पहले हम इसको इस तरीके से लिख लेते हैं, 65 whole 5/11, जो कि क्या है, एक्चुअल टाइम है, जो कि क्या है, एक्चुअल टाइम है। अभी कितना समय लग रहा है, तो अभी आपको समय लग रहा है 64। डिवाइड किससे कर देना है, तो जो आपको टाइम लग रहा था यानी कि 64, और मल्टीप्लाई किससे कर देना है, जितने घंटे में आपसे पूछा गया घड़ी तेज या धीमी होगी, ठीक है। यानी कि इसको हम सीधे सीधे बोल सकते थे क्या, 720/11 minus time upon time multiplied by total time. तो इसको आप लोग लिख भी सकते हैं और वैल्यू मैंने रख करके आपको दिखाया कि कैसे अपने को क्या कर लेना है, सॉल्व कर लेना है। तो इसी पर बेस्ड अगले क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं, यानी कि एक घड़ी क्या करती है, जब 65 मिनट का समय लेती है 0 डिग्री का एंगल बनाने में, यानी कि एक बार 0 डिग्री का एंगल बनाने के बाद दोबारा से ओवरलैप करने में 65 मिनट का क्या लेती है, समय लेती है। यानी कि सही घड़ी की अपेक्षा अगर हम बात करें तो 1/5 मिनट का कम समय लेती है, 1/5 मिनट का कम समय लेती है, सॉरी 5/11, 5/11 का क्या करती है, कम समय लेती है, ठीक है। जो सही घड़ी होती है वो 65 होल 5/11 लेती है और ये घड़ी कितना ले रही है, 65 मिनट का ही टाइम ले रही है। तो 65 5 होल 11 में से क्या करो, 65 होल 5/11 में से जब आप 65 को माइनस करोगे तो वैल्यू बच जाएगी 5/11, यानी कि दोनों के बीच का जो समय का अंतर आ रहा है, निकल करके आ रहा है, वो कितना आ रहा है, 5/11। और इस 5/11 को हम क्या करेंगे, 65 से डिवाइड कर देंगे। और टोटल हम टाइम की बात करें तो टोटल टाइम आपसे पूछा गया है 33 घंटे, यानी कि 33 आवर में। तो यहाँ पे हो जाएगा 11 3 33, यानी कि ये हो जाएगा 3, और यहाँ पे हो जाएगा आपका 13, यानी कि 3/13 आवर आपका निकल करके क्या आ जाएगा, वैल्यू निकल करके आ जाएगा। इसको आप मिनट में कन्वर्ट कर लेंगे अगर मिनट में पूछा गया है, और अगर ऐसे ही आपको आवर में दिया गया ऑप्शन तो आप आवर में ही आंसर निकाल लेंगे, ठीक है। तो करना क्या था अपने को, अपने को करना था दोनों का डिफरेंस, यानी कि जो एक एक्चुअल टाइम लगता है और यहाँ पे जितना टाइम लग रहा है दोनों का डिफरेंस हमने निकाला, तो निकल करके आ गया कितना, 5/11। कितने घंटे में हमें निकालना है, कितना मिनट लूज या गेन करेगी, तो 33 घंटे में निकालना, डिवाइड किससे कर देना था, टाइम से कर देना था। तो 5 1 ज़ा 5 हो जाएगा, 13 5 ज़ा हो जाएगा 65, 11 1 ज़ा 11, 11 3 ज़ा 33, यानी कि 3 बाई कितना आ जाएगा, 13 आवर आ जाएगा। और इसको जब आप मिनट में कन्वर्ट करोगे तो 180/13 मिनट, 13 एकम 13 हो जाएगा, बचेगा 5, बचेगा आपका 50, और 13 तिया 39 यानी कि 3 बार में जाएगा, ठीक है। और उसके बाद आपका बचेगा 11/13। यहाँ पे ऑप्शन भी आपको गड़बड़ देखने को मिलेगा, ठीक है। यानी कि अगर हम मिनट की बात करें तो 13 होल 11/13 मिनट क्या करेगी घड़ी, गेन करेगी। ऑप्शंस में आपको थोड़ा सा एरर देखने को मिल सकता है, उसके लिए बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, क्योंकि मैं यहाँ पे हूँ तो आपको करेक्ट यहाँ पे आंसर क्या है वो आपको देखने को मिल जाएगा। तो ऑप्शंस में जो एरर है उसको लेकर के बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना। यहाँ पे आपको आंसर जो मिल रहा होगा वो मिल रहा होगा 14, हाँ ये वाला मिल रहा होगा, ठीक है। तो इसको आप काट करके क्या लिख लेंगे, 13 होल 11/11/13 मिनट्स, ठीक है। क्या करेगी घड़ी, गेन करेगी। करना क्या था आपको, टाइम का डिफरेंस निकाल लेना था, डिवाइडेड बाय टोटल टाइम से कर देना था, जो आपका सॉरी आपका जो टाइम का क्या है, जितने टाइम में ये कंप्लीट करता है, फिर टोटल टाइम से आपको मल्टीप्लाई कर देना था। वैल्यू आपको मिल गई 180/13 मिनट्स, और इसको जब आपने मिनट में कन्वर्ट किया तो 13 कम 13 बच गया आपका कितना 5, फिर 13 तिया 39 बच गया आपका 11/13, यानी कि 13 मिनट 11/13। इसी प्रकार का एक और क्वेश्चन हम लोग फटाफट से सॉल्व करके देख लेते हैं। The minute hand and hour hand of a clock coincide in 70 minutes. इस बार घड़ी क्या कर रही है, जो एक्चुअल टाइम लगता है उसकी अपेक्षा अधिक समय ले रही है। तो हम क्या करेंगे, दोनों के बीच का अंतर निकालेंगे। तो यानी कि एक्चुअल टाइम लगता है कितना, 65 होल 5/11, या फिर आप इसको कह सकते हो 720/11। और यहाँ पे अभी टाइम कितना लग रहा है, 70 मिनट का टाइम यहाँ पे लग रहा है। यानी कि जब इन दोनों को हम सॉल्व करेंगे तो 11 7 70 यानी कि 770 आ जाएगा। तो वैल्यू आएगी आपकी -50/11। और टोटल टाइम की हम बात करें तो अपॉन में 70, और कितने घंटे की बात करी जा रही, तो बात करी जा रही 55 घंटे की। तो 11 पचे कितना हो जाएगा, 55 हो जाएगा। इससे ये हो जाएगा कैंसिल, यानी कि 25/7 घंटे। और इसको जब हम मिनट में कन्वर्ट करेंगे तो इंटू 60 कर लोगे, या इसको डायरेक्टली आप ऐसे कर सकते थे 25/7 अगर घंटे है तो 7 तिरिक 21, 3 घंटे तो हो गए पूरे पूरे, और बच गया आपका 4/7। तो 4/7 की अगर हम बात करें तो 3 होल 4/7 आवर्स।
यहाँ पे आंसर आपका आएगा आवर्स में, ठीक है। यानी कि 55 घंटे में घड़ी क्या करेगी, 3 घंटे 3 whole 4/7 hours क्या करेगी, लूज करेगी या पीछे हो जाएगी, ठीक है। तो आपको ये चार प्रकार के क्वेश्चन बेसिकली जो अभी मैंने पढ़ाए हैं वो एग्जाम में देखने को मिलते हैं, जिनमें से जो आपसे ज़्यादातर पूछे जाते हैं वो फर्स्ट और सेकंड टाइप के क्वेश्चन, या बहुत ज़्यादा क्वेश्चन तो कॉम्प्लिकेटेड अगर बनाने का मूड हुआ एग्जामिनर का तो आपको थर्ड वाले टाइप का क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। फोर्थ वाले टाइप से क्वेश्चन रेयर केसेस में आपको देखने को मिलते हैं और कुछ अन्य प्रकार के भी प्रश्न होते हैं जो कई बार आपसे पूछ लिए जाते हैं। क्लियर? यानी कि अगर आपने बेसिक कॉन्सेप्ट क्लॉक का सीख रखा है और अगर हम बात करें जो हम लोग लेक्चर थर्ड को अभी डिस्कस कर रहे हैं, मैथ्स के आपके बेसिक कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं तो कहीं ना कहीं क्वेश्चंस को आप आसानी से बना सकते हैं। हालांकि यहाँ पे मैंने आपको अलग अलग टाइप से अलग अलग क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना है सारी बातें डिस्कस की हुई है। तो आप इस सेशन को देख करके अगर जाते हो, कहीं ना कहीं आप तीनों सेशंस को अटेंड करके जाते हो एग्जाम हॉल में, तो क्वेश्चन फिर किसी भी टाइप से आपसे पूछा जाए, यानी कि प्रीवियस जो दो सेशंस हमने डिस्कस किए वहाँ से आपसे मोस्टली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। बट इन केस अगर आपको इनकरेक्ट क्लॉक से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो भी आप क्वेश्चंस को आसानी से बना लेंगे। बस ज़रूरत है तो आपको कहीं ना कहीं नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने की, जो कि आपको क्लास के बाद ऑलरेडी प्रैक्टिस शीट के रूप में प्रोवाइड करा दी जाती है। तो आपको केवल क्या करना है, प्रैक्टिस शीट को प्रॉपर तरीके से सॉल्व करना है। कहीं कोई डाउट आता है तो जैसा कि टेलीग्राम ग्रुप आपको ऑलरेडी क्रिएट किया जा चुका है, तो आप भी टेलीग्राम ग्रुप पे जुड़ करके हमसे अपने डाउट्स, अपने क्वेरीज क्या कर सकते हैं, डिस्कस कर सकते हैं और आपके सभी डाउट्स का वहाँ पे आपको हल या सॉल्यूशन प्रोवाइड कराया जाएगा। किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड आपका डाउट हो, ज़रूरी नहीं कि वो reasoning का ही हो, किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड आपका डाउट हो तो वहाँ पे आप जा करके पूछ सकते हैं। किसी भी लेक्चर से रिलेटेड आपका डाउट हो तो वहाँ पे आप आकर के पूछ सकते हैं। अगर आपको कहीं ना कहीं स्टडी मटेरियल की अतिरिक्त नंबर ऑफ क्वेश्चंस की अगर आप आवश्यकता महसूस होती है तो उसके लिए भी आपको वहाँ पे क्वेश्चंस प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। क्लियर? तो आज के लिए इतना ही। सेशन अगर अच्छा लगता है तो सेशन को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में एक नए टॉपिक के साथ। Thank you.